आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये है कि अभी तक तो हम लोग देखा करते थे कि किसी आरोप में, किसी घोटाले में, किसी बड़े स्कैंडल में व्यक्ति फंसा करते थे, व्यक्तियों का समूह फंसा करता था। लेकिन आज दिल्ली में एक नया इतिहास बना है जहां शराब घोटाले में दिल्ली की जनता की, झुग्गी झोपड़ी में रहने वालों की, अनऑथराइज कॉलोनियों में रहने वालों की, रेड़ी पटरी जैसे कार्य करने वाले लोगों की सुविधा के लिए जो पैसे खर्च होने थे, उस सरकारी खजाने के पैसे को शराब घोटाले में एक बड़ा लूट करने के लिए सीधे राजनीतिक पार्टी ही आरोपित हो गई है। सीधे सीधे आम आदमी पार्टी वही जांच एजेंसी के रिपोर्ट के चार्जशीट में 38 नंबर पे आम आदमी पार्टी, एक राजनीतिक पार्टी, वही आरोपित हुई है, वही चार्जशीट में इस आरोप के साथ आई है कि इस लूट की बेनिफिशरी ये पार्टी है और उस पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है।